आज हम बात करने वाले हैं simple buy now pay later application के बारे में। आप स्क्रीन पर देख सकते हैं जो मुझे लिमिट मिली है पूरे पंद्रह हज़ार पाँच सौ रुपये की यहाँ पे मुझे लिमिट अप्रूवल हुई है। आप इसकी लिमिट को बैंक अकाउंट में भी ट्रांसफ़र कर सकते हैं और बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र करने के साथ साथ आप इसकी लिमिट को यहाँ पे किसी भी प्लेटफार्म पे यूज कर सकते हैं, वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। इसकी लिमिट को आप prepaid, postpaid, FASTag, gas cylinder, DTH, electricity, सबसे बढ़िया जो इसमें ऑप्शन ऐड किया गया है वो है इलेक्ट्रिसिटी। आप यहाँ से बिजली का बिल भी पे कर सकते हैं और जो इसका टाइम पीरियड मिलता है हमारे को पूरे बीस दिन का मिलता है, क्योंकि पंद्रह दिन का हमारे को टाइम पीरियड मिलता है और पाँच दिन का जो हमारे को बिल ड्यू डेट का यहाँ पे टाइम मिल जाता है। ये आप स्क्रीन पर यहाँ पे देख सकते हैं। आप इसकी लिमिट को बैंक अकाउंट में कैसे ट्रांसफ़र कर सकते हैं, उससे पहले मैं आपको, अगर आपकी लिमिट यहाँ से इंक्रीज नहीं हो रही है तो मैं आपको वहाँ पे इसको एक ऑप्शन बताता हूँ, वहाँ से आपकी लिमिट बहुत ही जल्दी यहाँ पे इंक्रीज़ देखने को मिलेगी। अगर आपका यहाँ पे ऑटो पे इनेबल है, अगर आपका यहाँ पे ऑटो पे इनेबल है तो आपकी लिमिट पंद्रह से बीस या पच्चीस दिन में ही यहाँ पे आपको बहुत ज़्यादा इंक्रीज़ देखने को मिलेगी। अगर आपका यहाँ पे ऑटो पे डिसेबल है तो आपकी लिमिट यहाँ पे जल्दी करके यहाँ पे इंक्रीज़ देखने को नहीं मिलेगी, क्योंकि अगर आप यहाँ पे ऑटो पे इनेबल करते हैं तो जो आपकी यहाँ पे लिमिट की जो ये जो ड्यू डेट दिखा रहा है तो पाँच तारीख से पहले यहाँ पे ऑटोमेटिक ही आपकी जितनी भी यहाँ पे जितना आपने यूज किया होगा तो ऑटोमेटिक ही आपकी बैंक से डिडक्ट हो जाएगी। बस यही है कि यहाँ से लिमिट बढ़ाने का एक ऑप्शन है। अगर ऑटो इनेबल करते हो तो आपकी जो लिमिट है आपको बहुत ज़्यादा ही देखने को मिलेगी। अब हम बात कर लेते हैं कि जो सिंपल पे लेटर है उसकी लिमिट को हम बैंक अकाउंट में कैसे ट्रांसफ़र कर सकते हैं। अगर आप फास्टैग को यूज करते हो तो ही आप इसकी लिमिट को बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र कर सकते हो। अदर आप यहाँ पे ऐसा कोई भी ऑप्शन नहीं है अभी तक। सिंपल पे जो सिंपल पे की लिमिट है उसको आप बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र कर सकते हैं। सिर्फ फास्टैग के जरिए आप इसकी लिमिट को बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र कर सकते हैं। अगर आप फास्टैग को यूज करते हो तो आप इसकी लिमिट को बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र कर सकते हो, बाकी आप इसकी लिमिट को बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र नहीं कर सकते। अगर आपको यहाँ से प्रीपेड, पोस्टपेड आप यहाँ पे इसकी लिमिट को इस प्लेटफॉर्म पे यूज कर सकते हो, gas cylinder, electricity bill, DTH, बाकी इसकी लिमिट बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र नहीं हो सकती। उसके बारे में आपको एक चीज़ और बता दूं, अगर आपकी लिमिट यहाँ पे ब्लॉक है, अगर आप उसकी लिमिट को अनब्लॉक करना चाहते हो तो वो भी मैं आपको बता दूं। वीडियो को पूरा देखना, अगर वीडियो को पूरा देखोगे तो ही आपको पता चलेगा कि अगर आपको यहाँ से लिमिट नहीं मिली है तो आपको लिमिट वहाँ पे कैसे मिलेगी। अगर आपका यहाँ पे काफ़ी दिन से यहाँ पे जो लोन है वो लॉक हो रखा है तो अगर आप उसको अनब्लॉक करना चाहते हो तो आपको उसको एक अदर जीमेल आईडी से क्रिएट करना है। जैसे आप इसे अदर जीमेल आईडी से क्रिएट करोगे, अगर आपका काफ़ी टाइम से यहाँ पे ब्लॉक पड़ा है तो हो सकता है कि आपको वहाँ पे लिमिट देखने को मिल जाए। बस एक यही यहाँ पे एक छोटा सा प्रोसीजर है। अगर आप इसकी लिमिट ब्लॉक हो चुकी है तो उसकी लिमिट को आप अनब्लॉक भी कर सकते हैं। बाकी आप किसी भी प्लेटफार्म पे इसकी लिमिट को अपने बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र नहीं कर सकते, सिर्फ फास्टैग के जरिए आप इसकी लिमिट को अपने अकाउंट में बैंक, बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र कर सकते हैं। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना, सब्सक्राइब करना। थैंक यू दोस्तों।